दोस्तों आज हम बात करेंगे पेटीएम की केवाईसी को लेकर। केवाईसी आप लोग का मैं कंप्लीट कर पाऊंगा, आपको मैं एक सोल्यूशन दूंगा कि किस तरह केवाईसी जो है कंप्लीट कर पाएंगे आप लोग। अभी फ़िलहाल देखिए, अगर केवाईसी की बात करें, पेटीएम की केवाईसी ये जो है स्टार्ट है, यानी कि इसे जो है आरबीआई ने बैन करवाया था, जिस कारण से पेटीएम में नए कस्टमर ऐड नहीं हो पा रहे थे। और बहुत कोई का ऐसा सिचुएशन में अटका है कि केवाईसी हो चुका है, यानी कि वीडियो केवाईसी कंप्लीट हो चुका है, लेकिन उनका अकाउंट ओपन नहीं हो रहा है, ना वॉलेट ओपन हो रहा है। तो ऐसे केस में वो क्या करेंगे? सबसे पहले देखिए, अगर आप कस्टमर केयर में कॉल करेंगे तो वो कहेंगे कि आप जो है अपने नज़दीकी केवाईसी सेंटर विजिट कीजिए। उसके बाद अगर ये ऑप्शंस भी कंप्लीट नहीं होता है तो दूसरी बार कहेंगे कि वो जो है आप री केवाईसी कर लीजिए। अब री केवाईसी होता क्या है? देखिए, री केवाईसी होता है कि आपको जो भी पहले डॉक्यूमेंट सबमिट किए, वीडियो केवाईसी जो सबमिट किए, वो सब अनवैलिड हो जाता है और न्यू तरीका से आपको सबमिट करने के लिए कहा जाता है, जो कि एक केवाईसी के रूप में माना जाता है, यानी कि री केवाईसी इसे कह सकते हैं, जिसमें आपका दोबारा डॉक्यूमेंट सबमिट होगा और जिसमें आप जो है खुद के के वीडियो कॉलिंग सबमिट करेंगे, इसे कहते हैं री केवाईसी। और री केवाईसी भी फ़िलहाल अभी कई जगह जो है बंद है, यानी कि अगर आप केवाईसी सेंटर जाके री केवाईसी करते हो तो वहाँ भी नहीं होता है। और ये जो मेरे पास है ये एक चेकबुक है, पेटीएम पेमेंट बैंक का चेकबुक, मैंने कुछ दिन पहले ऑर्डर किया था इसे। तो ये जो है फ़िलहाल कुछ समय के लिए इसे बंद कर दिया गया था, चेकबुक को प्रोवाइड नहीं किया जा रहा था, लेकिन अब फिर से स्टार्ट कर चुके हैं। अगर आप पेटीएम बैंक ओपन करोगे, अगर आपका केवाईसी कंप्लीट है तो वहाँ पर आपको सर्विस रिक्वेस्ट में चेकबुक का ऑप्शन देखने को ऐड मिल जाएगा। पहले जो है नहीं था, बीच में किसी कारणवश से चेकबुक को हटा दिया गया था, अब ऐड कर दिया गया है। और अगर केवाईसी मान लीजिए आपको केवाईसी कंप्लीट करना है, आपको एक नया भी केवाईसी कंप्लीट कर सकते हैं, या अगर जिनका भी केवाईसी अटका हुआ है, वीडियो केवाईसी कंप्लीट हो गया है, वो पेटीएम पेमेंट बैंक के ईमेल पे, हेल्पलाइन ईमेल पे अपना Aadhar card और अपना पैन कार्ड का जेरोक्स करके नीचे में सिग्नेचर करके उनको ईमेल करना होगा और उनका जो फ़ोन नंबर है वो भी मेंशन करना होगा, जिस फ़ोन नंबर से आपने केवाईसी किया है। उसके बाद इस ईमेल को सेंड करने के बाद आपको उस तरफ से कोई भी रिप्लाई आएगा, या ये समय कम से कम तीन दिन के अंदर होगा, यानी कि तीन दिन के अंदर आपको रिप्लाई आएगा, या आपको जो फ़ोन नंबर मेंशन किए हैं रजिस्टर्ड फ़ोन नंबर, उस पर एक कॉल आएगा। उसके बाद कॉल आने के बाद आपको एक लिंक सेंड किया जाएगा जिसमें आपको केवाईसी वेरिफिकेशन करना होगा। केवाईसी वेरिफिकेशन के साथ आपको दो ऑप्शंस मिलेंगे, एक वॉलेट एक्टिव और एक बैंक एक्टिव। आप जो है पेटीएम पेमेंट बैंक या वॉलेट एक्टिव किसी पे भी क्लिक कर सकते हैं, क्योंकि अगर आपका पेटीएम पेमेंट बैंक ओपन होता है तो वॉलेट ऑटोमेटिकली एक्टिव हो जाएगा। अगर आप सिर्फ वॉलेट एक्टिव करते हैं तो बैंक आपका एक्टिव नहीं होगा, पेटीएम पेमेंट बैंक एक्टिव नहीं होगा, सिर्फ आपका वॉलेट एक्टिव होगा। तो ऐसे में आप पेटीएम पेमेंट बैंक की और मैं आपको सबसे पहली बात कि एक डिस्क्रिप्शन में लिंक दूंगा, उस लिंक पे क्लिक करके आपको केवाईसी का ऑप्शन मिलेगा। उस लिंक पे ये ऑफिशियल पेटीएम की लिंक है, जिसे मैंने डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिया है। आप लोग उस लिंक पे क्लिक करके अपना केवाईसी करवा सकते हैं। सबसे पहले आप अपना जो फ़ोन नंबर है उस फ़ोन नंबर को दीजिएगा और पेटीएम का पासवर्ड देना पड़ेगा। मान लीजिए आपको पासवर्ड मालूम नहीं है तो फॉरगेट पासवर्ड करके आप जो है अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन आपका जो फ़ोन नंबर रजिस्टर्ड है या अनरजिस्टर्ड भी है, न्यू केवाईसी भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उस पर क्लिक करके आप काफ़ी आसानी से अपना केवाईसी कंप्लीट करवा सकते हैं। I hope आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी like share subscribe. Thank you.